Hello everyone, it's me Anjali from Anjali's Food and Travel World तो guys आगए हूँ आपके साथ एक बहुत ही जादा informative वीडियो लेके तो guys आज मैं बात करने वाली हूँ कुछ ऐसे होटेल्स के बारे में Yes guys, 3 best luxury hotels निया अयोध्या राम मंदिर तो guys आप लोग अगर वहाँ stay करना चाहते हैं तो सारी luxury properties आज बताने वाली हूँ तो चलिए बिना time waste के बढ़ते हैं आगे No.1 पे है दर रमायन ना hotel अयोध्या 4.3 rating के साथ इसका जो price है वो higher point पे है बिकोज ये बहुत जादा luxury property है 5 star hotel है आप इसके rooms और bathroom से अंदाजा लगा सकते हैं जो लोग luxury living या फिर जिन लोगों का budget का कोई problem नहीं है budget constrained नहीं है तो वो definitely आयोध्या में इस जगा को book कर सकते हैं and prices थोड़ा vary करता है depending on the season and off season तो आप यहाँ पे देखिए आप bedroom काफी अच्छा है यह है conference meeting room जो है बहुत सारे office meeting seminars वगेरा जो होते है न ट्रिप वगेरा यहाँ पर organize किये जाते हैं room बहुत ज़ादा lavish है sweet room है यह बहुत खुबसूरत room है तो चलिए अब बढ़ते हैं तारा जी resort hotel and restaurant best in hotel यह आयोध्या फैजाबाद में है तो जो तारा जी resort है यह जो price आपको दिखाया मैंने यह भी आपका काफी ज़ादा अच्छे property में इसकी गिंती होती है और यह देखे जपूजी है bathroom में और यह देखिए इतना बड़ा यहाँ पर banquet hall वगेरा भी है conference meetings यहाँ पर भी होती है और luxury stay का का आफी ज़ादा ध्यान दिया गया है यह है इसका dining space और अगर मैं bedroom की बात अगर आपको करके दिखाऊं तो देखिए तो चिस तरीकी का bedroom है महराजा चैस दिये गए हैं जो की आपको पहले hotel में भी दिखा होगा AC वगरा सारे luxury amenities सब कुछ है तो यहाँ पे भी अगर आपका budget permit करता है तो आप रह सकते हो तो तीसरा royal heritage hotel and resort इसका rating भी 4 है 4 above वाले सारे आज मैं आपको review कर रहे हूँ यह देखिए 7,168 कल का rate था इसका तो यह देखिए इस तरीके का कुछ आपको यह lavish सा जगा है palace look and feel दिया गया है with swimming pool swimming pool area काफी इनका बड़ा है बहुत spacious है अगर bedroom की बात की जाए तो bedroom भी काफी बड़ा है और इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा with proper sitting and यह है इसका lawn area जो बहुत बड़े space में बना है और शिव जी की सामने एक मूर्ती भी बनाए गई है तो पुरा palace look and feel है royal heritage का तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे भी stay कर सकते हो बहुत ज़ादा खूबसूरत है यहाँ पे banggood hall यहाँ पे खूबसूरत सा white color का marble finishing का हनमान जी का मंदिर है और अगर room की बात करो तो guys यहाँ पे काफी ज़ादा अलग-अलग size के bed भी आपको मिल जाएंगे देखेंगे 4 people can share this room बड़ा-बड़ा size है swimming pool में आप आराम से chill करें friends, family and किसी के साथ भी आप यहाँ पे आओ आराम से अच्छा ही cozy time spend कर सकते हो यह है इसका खूबसूरत सा lobby area तो guys I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel और बहुत जल्दी मिलती हूँ आपके साथ किसी next वीडियो में till then bye, take care and thank you